चलिए TEST CROSS के बारे में जानते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक होगा TEST CROSS और इसका एग्जाम्पल भी हम समझ लेंगे, जो कि मोनोहाइब्रिड CROSS के रिगार्डिंग हम इसको समझेंगे, यानी इसमें जो हम एग्जाम्पल लेंगे वो मोनोहाइब्रिड CROSS से रिलेटेड होगा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं TEST CROSS की तरफ, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कहता है कि the cross made between a F one hybrid, कहता है कि क्रॉस जो है जो कि एक एफ वन हाइब्रिड इंडिविजुअल और इट्स रेसेसिव पेरेंट, यानी कि वह क्रॉस जो कि एफ वन हाइब्रिड इंडिविजुअल और इसके रेसेसिव पेरेंट, ध्यान दीजिएगा रेसेसिव पेरेंट कह रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट। पेरेंट जो है इसका कैसा होना चाहिए, तो वो रेसेसिव होना चाहिए, यानी कि वह क्रॉस जिसको कि एफ वन हाइब्रिड तथा रेसेसिव पेरेंट के बीच करके गेन किया जाता है, तो इस तरह का जो क्रॉस होता है उसको हम कहते हैं TEST CROSS। ठीक है, तो चलिए मोनोहाइब्रिड CROSS के रिगार्डिंग हम यहाँ देखते हैं। मोनोहाइब्रिड CROSS का एक एग्जाम्पल इसमें लेते हैं। कहता है कि example a cross made between a genotype, यानी कि ए जीनोटाइप कैसा होगा, तो कैपिटल टी स्मॉल टी, यानी यह जो है हमारा एफ वन हाइब्रिड है, जीनोटाइप जो यह हमें मिल गया, कैपिटल टी स्मॉल टी हमारा एफ वन हाइब्रिड है, और and small T small T यानी ये क्या है, रेसेसिव इंडिविजुअल है या रेसेसिव हमारा जो है ये पेरेंट है। ठीक है, तो एफ वन हाइब्रिड हमें ये मिला है और प्लस इसका हम किसके साथ क्रॉस करा देते हैं, तो यह हमारा जो है रेसेसिव पेरेंट था, तो एफ वन हाइब्रिड का रेसेसिव पेरेंट से हम क्रॉस कराएंगे। इंपॉर्टेंट है इसमें ये कि एफ वन हाइब्रिड का क्रॉस हम रेसेसिव पेरेंट से कराएंगे। किससे कराएंगे, तो रेसेसिव पेरेंट से कराएंगे, यानी यही जो रेसेसिव इंडिविजुअल है, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ रेसेसिव पेरेंट, यानी हमारा ये रेसेसिव पेरेंट है, तो एफ वन हाइब्रिड का क्रॉस हम रेसेसिव पेरेंट से जब कराते हैं तो इस प्रकार के क्रॉस को ही हम कहते हैं TEST CROSS। और genetics का ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो काफ़ी कॉन्सेप्चुअल है। So that's all, thank you.